नमस्कार, स्वागत है आपका मेरे चैनल में। आज मैं आपके सामने बड़ा ही प्यारा निटिंग का डिज़ाइन लेकर आई हूँ, जिसे आप अपने किसी भी प्रोजेक्ट में इस्तेमाल कर सकते हैं। लुक वाइज ये बहुत ही सुंदर लगता है और बिगनर्स भी इसको बड़ी आसानी से बना सकते हैं। सीधी और उल्टी सिलाई से ही ये पैटर्न बनता है और इस तरह से तिरछी इसमें डिज़ाइनिंग आती है, जो कि बनने के बाद लुक वाइज बहुत ही सुंदर लगती है। बैक साइड से भी देखिए इसकी लुक कितनी प्यारी आई है। बारह सिलाइयों के बाद फिर से हमने इस पैटर्न को रिपीट करना है और जो गैपिंग है इसकी वो हमने नौ के मल्टीपल के हिसाब से फंदे लेने हैं, दो फंदे एक्स्ट्रा लेने हैं और दो और एक्स्ट्रा लेने हैं जो कि लेफ़्ट और राइट तरफ हमारे एजिंग के फंदे होंगे। तो इस तरह से हमने नौ के मल्टीपल के हिसाब से फंदे लेने हैं, प्लस टू प्लस टू यानी कि चार फंदे एक्स्ट्रा। तो उसमें हमारा ये जो पैटर्न है, डिज़ाइन है, ये हमारा फिट हो जाएगा। आपने जितने फंदे अपने प्रोजेक्ट में लेने हैं उसके हिसाब से नौ के मल्टीपल के हिसाब से उनको डिवाइड कर लीजिएगा। तो ये देखें यहाँ पे मैंने सैंपल के तौर पे तेरह फंदे ले लिए हैं और एक सिलाई मैंने यहाँ पे उल्टी लगा ली है। उसके बाद मैं सीधी तरफ आ गई हूँ। आप अपनी मर्ज़ी का बॉर्डर बनाइए और उसके बाद इस पैटर्न को राइट साइड से स्टार्ट करेंगे। तो ये देखिए फर्स्ट रो आ गई हमारी पैटर्न की राइट साइड सीधी तरफ से। एक फंदा स्लिप किया, दो फंदे हमने उल्टे बुनने हैं, धागे को पीछे करेंगे। अब देखिए नौ का मल्टीपल है तो नौ में से हमने दो फंदे उल्टे बुन लिए, रह गए सात फंदे। उन सात फंदों को कैसे देखें एडजस्ट करेंगे। पीछे से हमने फंदे को उठा के आगे वाली तरफ ले आना है और आगे वाले फंदे को पीछे वाली तरफ ले जाना है, यानी कि ट्विस्ट करना है दो स्टिचेस को। फिर एक फंदा हमने सीधा बुनना है इस तरह से, और जो पीछे का सेकंड फंदा था उसको हमने डबल धागा घुमाते हुए उसको सीधा बुन लेना है। तो इस तरह से हमने ये दो फंदे बुन लिए, पहले ट्विस्ट किया, फिर एक फंदा सीधा और अगले फंदे को डबल धागे के साथ बुन बुन लिया। फिर बाकी बचे हमारे आगे पांच फंदे, उनको हमने सीधा बुन लेना है। यूँ करके देखें दो उल्टे हो गए, इसको डबल बुना और ये पांच, ठीक है, सात और दो नौ का डिज़ाइन हो गया। दो हमने जो एक्स्ट्रा फंदे लिए हैं जिससे हमारा डिज़ाइन एडजस्ट हो जाएगा, उसको हमने दोनों को उल्टा बना लेना है। एजिंग का लास्ट फंदा है, ये हमने सीधा बुन लेना है। ये हमारी राइट साइड है, पैटर्न की फर्स्ट रो है, तो एजिंग का फंदा हमने सीधा बना लिया और हमारी ये रो कंप्लीट हो गई। अब हम आगे उल्टी तरफ से रॉन्ग साइड है, सेकंड रो है हमारी ये उल्टी तरफ से। एक फंदा स्लिप किया एजिंग का, धागे को पीछे करेंगे। देखिए अब नौ फंदों में किस तरह से पैटर्न एडजस्ट करेंगे। दो फंदे हमने सीधे बुनने हैं, धागे को अपनी तरफ करेंगे। अब ये पांच फंदे हमने उल्टे बनाने हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच। पांच फंदे उल्टे बनाए, तीन, चार, पांच फंदे उल्टे। फिर धागे को धागे को अपनी तरफ ही रखेंगे। जो हमारा ये डबल बनाया हुआ था ना, जो बल डाल के हमने बुना था, उसको हमने अनफोल्ड कर लेना है और उसको स्लिप कर लेना, उसको बुनना नहीं है। अगला फंदा हमने एक उल्टा बना लेना है और दो फंदे अगले हमारे सीधे हैं और लास्ट का एजिंग का हमने उल्टा बना लिया। तो ये हमारी पैटर्न की second row wrong side complete हुई। अब हम आगे सीधी तरफ रो थ्री में राइट साइड पहला फंदा स्लिप किया, धागे को अपनी तरफ करेंगे, दो फंदे हमने उल्टे बनाने हैं। अब देखें एक फंदा सीधा बुनेंगे। अब हमने फिर से ट्विस्ट करना है दो फंदों को। तो जो फंदा हमने पहली बार ट्विस्ट किया था, जिसको डबल यार्न से बुना था, उसको हमने पीछे ले जाना है और उसके पीछे वाले को आगे ले आना है। और जो डबल यार्न से बुना था उसको फिर से हमने डबल यार्न से ही बुनना है इस तरह से। और आगे के चार फंदे होंगे हमारे, उसको फिर से हमने सीधा बुन लेना है इस तरह से। ये देखें डबल धागे से जो बना रहे हैं उस फंदे को हमने हर सीधी सिलाई में नेक्स्ट फंदे के साथ ट्विस्ट करते जाना है और हमारा जो डिज़ाइन है, ये पैटर्न है, आगे खिसकता जाएगा और आगे की तरफ शिफ्ट होता जाएगा। तो इसी तरह से हमने राइट साइड में कर लिया कंप्लीट। अब आगे हम उल्टी तरफ रॉन्ग साइड रो फोर में एक फंदा हमने स्लिप किया। अब ये देखें ये हमें सीधे दिख रहे हैं तो हमने सीधे ही दो बना लेने हैं। धागे को अपनी तरफ करेंगे। अब रॉन्ग साइड में हमने हर बार उल्टे फंदे ही बनाने हैं, पर जो फंदा हमने डबल धागे लपेट के बनाया था ना, उसको हमने सिर्फ अनफोल्ड करना है और स्लिप कर देना, उसको बुनेंगे नहीं। देखें यहाँ पे चार फंदे उल्टे बनाए, चार फंदे उल्टे हो गए। अब इसको हमने खोल देना है और इसको स्लिप कर देना है, इसको बुनना नहीं है। अगले दो फंदे फिर हमने उल्टे बना लेने हैं। तो उल्टी तरफ से हमने हर बार ऐसे ही करना है। और ये दो फंदे हमने सीधे बुन लिए और लास्ट का एजिंग का फंदा हम उल्टा बना लेंगे क्योंकि ये रॉन्ग साइड है। तो इस तरह से हमारी चौथी सिलाई भी पैटर्न की कंप्लीट हो गई। अब हम सीधी तरफ आ गए हैं रो फाइव की तरफ राइट साइड। एक फंदा स्लिप किया, दो फंदे उल्टे बनाए, धागे को पीछे करेंगे। अब ये देखें ये वाला फंदा था ना, इन दोनों को हमने पहले सीधा बुन लेना है।
दो फंदे सीधे हो गए। अब ये वाला फंदा हमने ट्विस्ट करना है। हर बार इसको सीधी सिलाई में ट्विस्ट करते जाएंगे। इसको ट्विस्ट करके पीछे ले गए। अब एक फंदा हम सीधा बनाएंगे। जो ट्विस्ट करने वाला डिज़ाइन वाला फंदा है वो हम डबल धागे से बुनेंगे और बाकी हमारे जो तीन फंदे रह गए आगे उनको हमने सीधा बना लेना है यूं करके। फिर धागा अपनी तरफ करके दो फंदे उल्टे और एक एजिंग का हमारा फंदा है वो हमने धागा पीछे करके सीधा बुन लेना है यूं करके। तो इस तरह से हमारी सीधी तरफ रो फाइव भी कंप्लीट हुई। अब हम उल्टी तरफ आ गए हैं, रॉन्ग साइड। रो सिक्स है हमारी। एक फंदा हमने स्लिप किया एजिंग का, दो फंदे सीधे बुने, दो सीधे फंदे हो गए। अब उल्टी तरफ है, जैसे मैंने आपको कहा सारे फंदे हमने ये उल्टे ही बनाने हैं। जो सात फंदे हैं और दो तो उल्टे हो गए ना, सीधे हो गए ना हमारे। इसको अनफोल्ड करेंगे और स्लिप कर लेंगे और आगे के तीन फंदे फिर से हमने उल्टे बना लेने हैं। धागे को पीछे करके अगले दो फंदे सीधे और लास्ट एजिंग का फंदा हमारा उल्टा बनेगा। तो इस तरह से हमारी रॉन्ग साइड रो सिक्स भी कंप्लीट हुई। अब हम आगे हैं रो सेवन की तरफ। राइट साइड है ये। फिर से एक फंदा स्लिप करेंगे, दो फंदे उल्टे बुनेंगे। अब सात फंदों में फिर से ये डिज़ाइन बनेगा, शिफ्ट होगा जैसे जैसे आगे आगे जाएगा। तो इसमें हम क्या करेंगे, तीन फंदे सीधे बुनेंगे। अब इसको हमने आगे शिफ्ट करना है तो पीछे का फंदा आगे ले आएंगे, आगे का पीछे ट्विस्ट कर लेंगे दो फंदों को। ट्विस्ट करने के बाद एक सीधा फंदा बुनेंगे और जो अगला डिज़ाइन का फंदा है उसको हमने दो बार धागा लपेटते हुए बुनना है और बाकी जो हमारे आगे दो फंदे हैं वो हम सीधे बुनेंगे। धागे को अपनी तरफ करेंगे, अगले दो फंदे हमारे जो हैं वो उल्टे बनाएंगे और लास्ट का एजिंग का हमने सीधा फंदा बुन लेना है। तो इस तरह से हमारी ये रो सेवन भी कंप्लीट हुई। अब हम आ गए हैं उल्टी तरफ रो एट में। एक फंदा स्लिप किया, दो फंदे हमने यहाँ पे सीधे बनाए और बाकी फंदे हमने उल्टे बनाने हैं। सात फंदों में से एक को अनफोल्ड करके स्लिप कर लेंगे और आगे के फंदे हमने उल्टे बना लेने हैं। ये हमारी उल्टी तरफ है। धागे को अपनी पीछे करके फिर हमने दो फंदे सीधे बुन लेने हैं और लास्ट का हमने उल्टा फंदा बना लेना है। अब देखें हम नाइन्थ रो में आ गए हैं। राइट साइड है हमारी ये सीधी तरफ। एक फंदा स्लिप करेंगे, दो फंदे हमने उल्टे बनाने हैं। ये हर बार ही उल्टे बनेंगे सीधी सिलाई में। तो आगे सात फंदों पे देखिए चार फंदे अब हम सीधे बुनेंगे। एक, दो, तीन और ये चार। चार फंदे सीधे बुने। अब ये डिज़ाइनिंग का आ गया फंदा तो इसको हम ट्विस्ट करेंगे नेक्स्ट फंदे के साथ। दो फंदे हमने ट्विस्ट किए, एक सीधा बुन लिया और जो डिज़ाइनिंग का फंदा है उसको हमने दो बार धागा लपेट के बुन लिया और लास्ट में एक फंदा आ रहा था उसको हमने सीधा बना लिया। धागा अपनी तरफ करके दो फंदे उल्टे और एजिंग का फंदा सीधा बना लेंगे। अब देखें, अब हम आगे हैं उल्टी तरफ रॉन्ग साइड रो टेन में दसवीं सिलाई है पैटर्न की। एक फंदा स्लिप करेंगे, दो सीधे दिख रहे हैं तो सीधे ही बना लेंगे। धागे को अपनी तरफ करेंगे, उल्टी तरफ से उल्टा फंदा और जो डबल बार लपेटा हुआ है उसको अनफोल्ड करके स्लिप करेंगे और बाकी के फंदे जो हैं पांच वो हम उल्टे बना लेंगे। धागे को पीछे करके दो फंदे सीधे और एक फंदा उल्टा। तो रो टेन रॉन्ग साइड भी हमारी कंप्लीट हो गई है। अब आगे हैं हम सीधी तरफ रो इलेवन राइट साइड। एक फंदा स्लिप करेंगे, दो फंदे उल्टे बनाएंगे, यूं धागा पीछे करेंगे। अब हमने पांच फंदे सीधे बनाने हैं। जब आप इस पैटर्न को बनाएंगे तो आपको गिनने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आप बड़ी आसानी से बना लेंगे। तो ये देखें पांच फंदे मैंने ये सीधे बनाए, पांच। अब ये देखें ये डिज़ाइन का आ गया फंदा, तो इसको ट्विस्ट कर लेंगे। ट्विस्ट करने के बाद एक सीधा और जो डिज़ाइनिंग का फंदा है उसको हमने डबल बार लपेट के बुनना है सीधा। फिर अपनी तरफ धागा करेंगे, दो फंदे उल्टे और एजिंग का एक फंदा हमने सीधा बना लेना है। उल्टी तरफ आगे हम रो ट्वेल्व है हमारी, बारहवीं सिलाई रॉन्ग साइड उल्टी तरफ एक फंदा स्लिप किया, दो फंदे सीधे बनाएंगे, धागे को अपनी तरफ करेंगे। अब स्टार्टिंग में ही हमारा डबल धागे वाला फंदा था उसको अनफोल्ड करके स्लिप कर लिया और बाकी के हमने छः फंदे उल्टे बना लेने हैं। छः धागे को पीछे करके दो फंदे सीधे और लास्ट का एक फंदा जो है वो हम एजिंग का उल्टा बुन लेंगे। तो यूँ करके देखिए बारह सिलाइयाँ हमारी पैटर्न की कंप्लीट हो गई हैं। तो इस तरह से ये देखें तिरछी लाइन की तरह इस पर एक डिज़ाइन बना है जो कि लुक वाइज बहुत ही अच्छा लगता है। ये देखें अब आपने इन्हीं बारह रोज़ को यानी इन्हीं बारह सिलाइयों को रिपीट करते हुए जाना है जितनी आपको डिज़ायर्ड लेंथ चाहिए, जितनी आपको लेंथ की ज़रूरत है अपने प्रोजेक्ट के अनुसार। अब ये स्टार्टिंग में हमने जो फंदा जो ट्विस्ट किया था तो वो यहाँ से हमने पहले फंदे से किया था फर्स्ट रो में, लास्ट में ये बिल्कुल लास्ट में चला जाएगा। तो इस तरह से आपने ये बारहवीं सिलाई को कंप्लीट करके तेरहवीं सिलाई से फिर से इस पैटर्न को रिपीट कर लेना है। तो बड़ा ही आसान पैटर्न है, बिगनर्स भी इसको बना सकते हैं। इस तरह से तिरछी तिरछी सिलाइयाँ इसमें बनती जाएंगी। दो तो उल्टे फंदे बनेंगे, सात के ऊपर ये डिज़ाइन शिफ्ट होता हुआ जाएगा और जो दो लास्ट में रखे हैं वो हमने पैटर्न को एडजस्ट करने के लिए डाले हुए हैं फंदे। तो इस तरह से आप इसको अपने किसी भी प्रोजेक्ट में बनाइए, ladies cardigan बनाइए, Koti बनाइए, स्वेटर्स बनाइए, जेंट्स स्वेटर्स बनाइए, बच्चों के किसी भी प्रोजेक्ट में डालिए, कैप्स बनाइए। बड़ा ही आसान पैटर्न है, आप इसको किसी भी कलर में बनाइए, किसी भी वूल पे बनाइए, बड़ी ही प्यारी लुक इसकी आती है। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो मेरी वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करिएगा। थोड़ा शेयर करिए, कमेंट करके बताइए कैसा लगा। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, धन्यवाद।